वो साजण साजण मैं करूँ निमारो साजण दीज़ जड़े वो केसरिया बालम केसरिया बालम पधारो मारे देश्ट जब ये साफा आपके सर पर सज जाता है बंद जाता है उदर गौरव के सर पर भी सजा हुआ है तो आपका मान सम्मान और सोच समझ का जो तरीका होता है वो एकदम बदल जाता है और यहां पर जहां हम मौझूद हैं यह हटीली धर्ती कहा जाता है हमीर हटीले ऐसे थे कि उन्होंने हट कर लिया था इस बात का कि यहां अलाउद्दीन खिल जी की सेना घुसेगी नहीं तो महीनों डेरा डाले पड़े रहे गई पड़ी रहे गई उसकी सेना लेकिन उसके लिए तक नहीं पहुँच पाई जहां हट हो गया था कि अब तो यहां नहीं आने देंगे इस बार यहां के वोटर्स ने किसके लिए हट किया है किसको जिताना है और किसको जिताना है अगर यह मन बना लिया है तो आप समझे हटीली धरती तो उसे जिता कर रहेगी यहां के जनता का मन टटोलेंगे क्या आप लोग जनरली इतने यही शान्त रहते हैं या फिर अगर आपको लग रहा है कि यहाँ कुछ ऐसा हो रहा है जो आपके मन का हो रहा है तो एक बार तालिया होनी चाहिए वो तालिया जो बताएं यहां कि उर्जा कैसी है वो जो तालिया यहां पर चर्चा के पहले उस माहौल को बना दें जिसमें यह चर्चा आपके साथ होने वाली है तो यह जो यहां की प्यारी सी जनता है इसको आप भी सरा सकते हैं आप तमाम लोग जो टाइमस नावन भारत के जरीए इस प्रसरन को देख रहे हैं और यहां मंच पर जो लोग हैं आईए मैं उनसे भी आपका परिशाय करा देता हूँ सुशील दिक्षित जी भारती अजनता पर्टी से वक्त दिकाल कर हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए आए हैं उनका बहुत स्वागत करता हूँ भावानी सिंग मीना जी हमारे साथ इस चर्चा में शामिल हो रहे हैं और उनसे अभी मेरी बात हुई तो बता रहे थे कि आजकल उपवास भी चल रहा है तो शक्ति का की उपासना वो कर रहे हैं और यहाँ पर देखिए तौफीक भाई हमारे साथ इस चर्चा में हिस्सा ले रहे हैं कि या तो दीवाना हसे या तू जिसे तौफीक दे वरना इस दुनिया में आकर मुस्कुराता कौन है क्या कॉंग्रेस के प्रत्याशी को इस बार मुस्कुराने की वजहें मिलने वाली है या नहीं मिलने वाली है ये हम उनसे समझेंगे लक्षमी शर्मा जी हमारे साथ इस चर्चा में चुड़ रहे हैं एक बार इन महमानों के लिए भी जोरदार तालिया होनी चाहिए मैं आपके बीच में आऊँगा आप लोगों के सवाल आप लोगों की राय भी लूँगा और आज वो बात पहुँच गई कि कवासी लक्मा जीतेगा और मुदी मरेगा आप अपनी जीत की कल्पना कीजिए लेकिन किसी की मृत्यू के संदर में कोई बात अपने मुझे कैसे निकाल सकते है क्या ये हमारी संस्कृती है क्या हमारे चुनाओ ये लोगतंत्र का सबसे बड़ा उत्सव कहा जाता है क्या इसमें ऐसी जुबान का इस्तिमाल होना चाहिए क्या कॉंग्रेस के जो मेरे मित्र हैं उनसे मैं ये समझूँगा लेकिन पहले रिपोर्ट जरा देख लीजे कैसे कॉंग्रेस ने चुनाओ दर चुनाओ असल में गलती की है लेकिन लगता नहीं कुछ सीखा है या असल में इसको गलती मानती भी है कॉंग्रेस पहले रिपोर्ट देखिए। मोदी इनकी धंकियों से डरने वाला नहीं है। इनका बारा सातमा असमान पर पहुँच गया है। क्या कुलहाडी पर पैर मारना कॉंग्रेस की आदत हो चुकी है। लोगसभा चुनाओ से ठीक पहले कॉंग्रेस प्रधान मंतरी मोदी पर हमलावर है। कॉंग्रेस नेता प्रधान मंतरी मोदी को गाली दे रहे हैं। कॉंग्रेस नेता मोदी की मौत की बात कर रहे हैं। मोदी के सिर्फ ओडने की बात कर रहे हैं। लोगसभा चुनाओं के पहले चरण से ठीक पहले क्या कॉंग्रेस असल मुद्दे से भटक गई है और हार की बॉखलाहट में पी ये मोदी को अपशब्द कह रही है ताजा बयान 36 गर से कॉंग्रेस नेता कवासी लखमा का है जो मोदी को मारने जैसी बात कर रहे है चंद दिन पहले 36 गर कॉंग्रेस के बड़े नेता चरण दास महंत ने मोदी का सिर्फ फोड़ने की बात कही थी अब वो मोदी को डिफॉल्टर बता रहे हैं कॉंग्रेस नेता गाली दे रहे हैं तो बीजेपी कॉंग्रेस की गाली को ही मुद्दा बना दे रही खुद प्रधान मंत्री मोदी पलटवार कर रहे हैं मोदी ने जब गोटाले बाजों का रस्ता रोका जब बीचोलियों की कमाई बंद की तब से इनका पारा सातमा आस्मान पर पहुँच गया है ये मोदी से साथ बढ़के ये लाठी से मोदी का सीर फोड़ने की दमकी दे रहे हैं मोदी गरीब का बेटा है सीर उंचा रख करके चलता है मोदी इनकी दमकियों से डलने वाला नहीं है कॉंगरेस ने जब जब चुनाओ से पहले मोदी को गाली दी उसका खामियाजा उन्हें हर चुनाओ में उठाना पड़ा क्या एक बार फिर कॉंगरेस ने मोदी को गाली देकर सेल्फ गोल कर लिया है क्या 2024 के चुनाओं में कॉंग्रिस को मोधी को गाली देने का खामिया जब फिर से उठाना पड़ सकता है क्या सोस्ती है जनता जनता का मन टटोलने के लिए हमारी इलेक्शन यात्रा पहुंच चुकी है टोंक सवाई माधोपुर लोग सवासी तो चलिए सीधे चलते हैं टोंक सवाई माधोपुर की जनता के बीच इलेक्शन यात्रा में और जब यह रिपोर्ट आप देख रहे थे यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे हैं इनको किसी बात से आपती है उनके आपती क्या है उनके पास जानने के लिए पहुंचूंगा लेकर उससे पहले जरा यह समझ लूँ यह सेल्फ गोल हर बार क्यों होता है तौफिक भाई यह बद्जुबानी कॉंग्रेस पर भारी पड़ती आई उसके बावजूद कॉंग्रेस यह गलती क्यों करती है जी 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 बोरी अपनी बात में मैं पहले आपेसरा चाहता हूँ कि जनता के मुद्धों के बारे में आज और ये मुझे बोल्ने को मोकह लिजा में करना चाहता हूं लेकिन मैं सबसे बड़ी बात यह बद्जा का है जाता जिस तरीके से आप इस एलेटी वगेरा को दिखा रहें तो जनता का मन टटोल ने कम आये और मुझे से लगता है मोदी जी का पिरचार करने जादा है यह से प्रिटीत होता है मुझे क्या आपको ये लगता है कि बदजुबानी को इगनोर किया जाना चाहिए क्या हमारे संसकार ये दिखाते हैं कि हमारे बुजओर्ग हमारे देश के प्रधान मंतरी के लिए बदजुबानी होनी चाहिए यह जब आप से लक्षपी शर्माल समझना चाहूंगा ये ये आप से साइड की आ रहा हूं आ रहा हूं आपके पास आऊंगा आपकी बात सुनूंगा मैं ताइम सनाव चैनल को धन्यवाद सवाई मादों पुराने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद लेकिन जब मीडिया एक तरफ ये दिखा रहा है कि मोदी जी को गालिया दी जा रही है थोड़ी सी वो भी दिखा दो जो मोदी जी ने गालिया दिये आप थोड़ा बताईए ना जरता को थोड़ा एनलाइटन कीजिए आज राज नीती में गालियों का चलन तब से शुरू हुआ है 2014 से मोदी की दूवी गालिया तो किना है आप समधने की कोशिशिश करो जलती से मैं आ रहा हूं चनता आपके पास आऊंगा खास्त और से आप लों के पास मैं टाइम सुनों भारत का दन्यवाद दिने साँगे आपने सवाई मादवुर अलगभव की धरती पर आकर ये कारकम को किया और आपने जो प्रश्न किया है उस प्रश्न का इसमें यही जवाब है कि जहां संस्कार ही नहीं होंगे जैसे संस्कार बोडी उस संसकारवान परिवार से निकलेवे सदस्थ है जहां बच्पन से ही संस्कार जिखाजगता है अपनों का मान सम्मान बढ़ों का मान सम्मान का लक्षमी-शर्मा कह रहा है यह तो वह भी कहते हैं आप उस कल्चर की बात कर रहे हैं यह उस कल्चर के लोगे जो जब यहां आपका कर्कम शुरू भी नहीं हुआ था और आपके यहां जो संगीत पर जो बादियंत पर बैटी हुए अमरेक अलका रहे जब राम जी का भजन का रहे थे तो यह कह रहे थे अल्लाहु अकबर का भजन करो इनको राम के नाम से इतनी नफरत है इनको नाम के नाम से इतनी नफरत है कि यह बार-बार कह रहे से कि यहां पर आप अल्ला उखबर का रहा यह अब शब्दों की राजनीती कब खतम होगी क्योंकि elections और political figures हमारे देश के लिए जनता के लिए role model भी होते हैं यह अब शब्दों की राजनीती कब खतम होगी भवानी सिंगी जमोदी जैटेंगे अरे वो कहीं वो यह ना कहें कि आप गणेश भगवान की दर्ती बार ना कहीं कुछ और भी कहीं किसी के कहने से रुकने वाले नहीं है और आप तो जानते ही है इनके इन्ही इन्ही जवाबों से जनता ने इनको इतना side में खड़ा कर दिया कि आज चिल्लाने की नोबत इन लोगों को आगी है अभी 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 जब ये कारेकरम शुरू हुआ तो आपने कहा कि नवरात्री का पावंत्योहार है तुलसिदाजी महराज ने एक बात कही ये दर्ती राम की है कृष्णि की है कि जाके प्रिये नही जाके प्रिया नाम पर जाके लिए ताही वेरिंस अग्दिया आए तक ये भगवान राम का विरोध करने वाले जनता में हर तरह की आवाज हर तरह की बातों को सुना जाना चाहिए यहां पर लोगों ने कुछ लोगों नहीं कहा कि आप तो जब यह रिपोर्ट दिखा रहे है ऐसा लग रहा है अब मोदी जी का प्रचार करने कवासी लखमा ने जो कहा क्या वो टाइम स्नावन और भरत के इशारे पर कह दिया जाहिर नहीं कहा क्या मोदी मरेगा इस तरीके की भाशाओं का ये लोग समर्थन करते हैं सुर्वात इननों की 2014 में सोनिया गांदी के लिए क्या बोला था की महिला सकती का सम्मान करने बादे प्रधान मंत्री दी ती यह दरती हैं कर इंदू की है तो मुस्मानों की भी यह दर्म रिवेक्स देसे आप लोग उने आप लोग उने यह करका है कवासी लगमा ने जो कहा वो हमने आपको सुनाया मनी शंकर एयर ने जो कहा वो मैंने आपको सुनाया सोनिया गांदी ने जो कहा वो मैंने आपको सुनाया यह मेरे उपर आप उंगली क्या उठार और किसे किया राम कौने अल्ला कौने यह किसे किया राम कौने अल्ला कौने भावानी सिंग जवाब दीजेगा सर में सवाई माधुपर के विकास की बात करना चाहूंगा ना की बद्जुबानी की बात करना जाओंगा सर विकास की सभिता सभिता भी सभिता के विकास क्रम में हमको अपने संसकारों का ध्...? थीयाँ रखना चाहिए भाशा का ध्याण रखना चाही तो इस तरह की भाशह जिस्तिमाल की जा रही है भलाना मरेगा क्या आप इसका संसकार और सभेता इस पर बात कीजिए संसकार सभेता ठीक है क्या वाकई इतना मार्जिनलाइज है हमारे लिए भाषा का संसकार यह भी समझे बोदी जी की जो काबिलियत है और जिस प्रकार से उनसा ग्राब बड़ा है उससे आपको लगता कि चार जने चार कोने में रहे गए हैं अगर इनकी यही संसकर्ती रही तो अगले चुना में चार भी आपको नहीं मिलेगे यह चार भी नहीं मिलने वाले यह सब साब हो यह कांग्रेश की संसकर्ती में बज्जवानी लिखी वी यह वह भी कुछ एक टिपनिया बता रहे हैं उन टिपनियों पर आपको क्या कहना है सोनिया गांदी जी ने गुजरात में इनके पास इनके पास मोधी का कोई जवाब निया मोधी जी ने जो देश को आगे बढ़ा है वह आज की तारिक में कोई नेपा बढ़ा ही नहीं सकते नहीं वह सब ठीक है लेकिन इस पर तो वह कह रहे हैं कि यहां का मुद्दा नहीं है यह सब बाकी बाद में यह तो मुद्दा है यहां का मुद्दे तो सब एक होते हैं यह तो पूरे राष्ट का मुद्दा लोग उसको आप पाक साफ मांनते हैं वह कह रहा है कि यूवाओं को रोजगार नहीं मिला किनी सरकार जिम्मेदार है इस पर आपका क्या पेपर लिग किया करेप्सन किया बजरी का और गौंटालों की सरकार कहलाई विरायक सीम बन के गूम रहते चारो तरह लूट मचाई जंता में तरहत रहे हो गई हैं सी एशटी डलीद मैला और यूवा बेरोजगार कर दिये को बेरोजगार बता किसानों के लिए इन्हों ने कहा था नहीं तो आप कहते हैं आप कहते हर एक पार्टी हर पॉलिटिकल पार्टी आज की बेरोजगारी के लिए जिम्मेदार है या केवल और यह पूछ रहे हैं और पूरी दुनिया में पूरी दुनिया अरभी दूनिया अरभी घर जी ने इतना महलां के लिए पानी पुछाया है कRedis पच्चों के लिए पूरा मोधीजिन है किसानों के लिए दिलके लिए आपके बीबचें किया तो वो उनको रोजगार मिल गया है मेरे तो बेटी है कि यह थीन तीना काम कर 2 ञारी मुझे जिन दिए चाहे कुछ भी कर लो इस पर आपके टिपने लूँगा रोजगार इसलिए नहीं मिला कि इनकी सरकार में पेपर चोरी हुए है पेपर चोरी होंगे तो जब नहीं पढ़ने वाले बच्चे लोगरी लगें और पढ़ने वाले रहे जब आप जब कॉंग्रेस की सरकार य जब इस तरीके की बातें आप देखते हैं गौरब एक दूसरे पर छीटा कशी की गाली कलोज की तो आपके दिमाग में क्या आता है तुम प्रेम के पंची हो फ्रेम से मिलो आपस में प्यार करो देश फ्रेम्यों थे कि यह रोजगार के लिए हिरोजगार एक साथी न उठाया वह कि अधरा जब्छत सै उस調त और तो पेपर लीग होए मैं यूँ कह रहा हूँ आप से मनी पूर पर छोड़ो मोधी का अंग्रेस से पहले बिदा हुआ था क्या यह बताइए जिस कोलेज में पढ़ा हुए वो कोलेज भी तो अंग्रेस का बना हुआ है और दूसरी बाद उसके पास कहां से आएगा आप यह बताइए कि मोधी एक ही जो क्या आदर सूचक शब्दों का इस्तेमाल किये बगार बात करना जरूरी है यह आपने लिखा है ना बने का बारत दो दाट चोड़ा से चोईस तक नहीं बना किया बारत और नहीं बना तो सरकार क्या करी थी और आप वैसे आपको क्या लगता है आप जाते होंगे पुर रोजगार देने का बाते किया था मोदी सरकार अचा अधर से इधर आ गए वेरी गूल तो फिर वो कहा गया यह दो करोड रोजगार की बाते कहीं थी नौ भारत बने गए बाते कहीं थी और उन बातों का क्या हुआ सुचील जी आप से देखिए विरोधियों के पास में हैं शाहिद इनकी कलपना से बाहर हैют इनको दिखनी नहीं रहा है और रोजगार एक ऐसी चीजes है वह आपको स्वरोजगार करना चाहिगा तो बने गा यदि उपने आपको रोजगार कर रहे हैं आप सवरोजगार कहर ब Therefore आप स्वरोजगार क्याई रहे हैं पेपर निए बार पेपर लीग हुए एक रोजगार रास्तान की सरकार ने ने दिया एक भी रोजगार जी बता तो आप मेरे को और आधर नहीं है बज़नलाज जी की सरकार ने आते ही सबसे पहले यहाँ पर मैं यह भी बात कर रहा था लोगों से कि मेडिकल कॉलेज यहाँ पर बहुत दिने सो या पेक्षी थे आज तक इंतजार है यहां इंडस्ट्रीज के लिए जो काम किया जाना चाहिए वो इंतजार अभी इंतजार ही है क्या यह बात सही है अब मेरी बात सुनिए अभी यह विकास की बात कर रहे थे विकास की बात बताता हूँ Medical College सवाई माधूपुर की धरती दर्थी बन रहा है और वो मोदी जी की सरकार के द्वारा बन रहा है आप फुलिया का सुभज दे सकते हैं इस कॉंग्रेसियों ने सवाई माधूपुर की धर्थी के किसानों से जोट काम ही यह लोग 70 साल तक देश को लूट ते आए यह को गुम्रा करते आए देश के मद्दाताओं को गुम्रा करते आए आप जाके देखिए मेडिकल कोलेज बन रहा है आप यहां किये मेरा निमेदन सुनिए पर अमरूद की बहुत बड़ी पैदावार होती है इन्होंने प्रूड प्रोसेंजिंगे नाम पर इन्होंने वाद किया है यह पर बनाएंगे तो आप कर रहे हैं बिल्कुल आप होगा हमारी सरकार ने हो काम किया है जब तक वो निवने तिल्ली एक्सप्रेस में बना दिया धाई गंटे के अंदर इसको आप लोग विकास में गिनते हैं कि नहीं किनते में आपके पास आऊंगा लेकिन इस पर आपका जबाब चाहूंगा इतने सारे विकास के काम किया तो है जल्दी से ठीक है सुचिल जी मैं आपको यह बता देना चाहता हूँ कि जिलाद द्धर्स मोदे ने बार बार चीक कर चिल्ला चिल्ला करके यह कह रहें कि हमारे सरकार काल में यह हुआ हमारे कारकाल में हुआ लेकिन इन बातों का कहने ते समय है मैंने जलत डक्षी के कहना चाहता हूं कि उनकी बाते और जुबाने अपने आप लड़करा जाती हैं क्योंकि रोजगार के नाम पर एक सब्द उनके पास कहने के लिए नहीं है और किसी भी बिंदू पर व समझने की कोशिश करें मैं आपको बता देना चाहता हूं आप आप चीज़ करके चिला चिला करके चिला चिलाना ये ये तुम लोगों की फितरत हो सकती है हमारी फितरत नहीं है हमारा काम साइलेंट तरीके से सुनना है और सुनाना है और आम जंता को समझाना है आप एकनी म वाली बातें उधर से क्यों सुनाई दी जरा मैं इसका जवाब लेनु भवानी सिंगी से एक बात देना चाहिए आप लोगों की तरफ चाहिए सबसे स्टाइटिंग पहले आपने सुरू करिया उन्हों ने कहा कि राम और अल्ला के विश्वा में पूछो तो राम के नाम लेन अधुक है ता कि तो पाकिस्तान में आप लेकर नाम कि नाम तुर्ण पर करें तो करें तो इस सब्सक्राइब में पर यह जाएगा जाए को प्रवादि यह सुनाओ यह को इस बिद्री आप जाता हूं अधुक है जो यही बत शोचिए अध्यग बढ़िये एक सेगंड भवानी सिंग्जी एक एहम बात कह रहा हूं और यहां जो लोग मौजूद हैंसे भी जानना चाहता हूं कि क्या साड़े चार सो एक सेट मेरी बात सुनिये ये पाँच सो सालों का जो इंतजार था हर एक हिंदू का मर्म आहत था इस बात से कि उसके भगवान राम टेंट में बैठे हुए है क्या ये हिंदूों का मुद्दा नहीं है क्या ये हिंदूों का यहां की जनता का इस देश की धर् नहीं बोलने देजें अगर आप उनको नहीं बोलने देंगे तो बात कैसा सामने आईगी बात बोले दीजें गोर राम राम हमारे लिए आस्था का केंदर है वह हमारे दिरों में बसते हैं और इनके लिए व्यापार का सब्सक्राज चुनाओं जीत लिया धूराख मंदिर को लेकरflies प्रचार तंत्र में आप देसों को लगा कर और ये राम को फिर दूबार बेच रहे और फिर व्यापार कर रहे राम का नाम इस देश की आस्था उनका मुद्दा है कि नहीं जरा मेरे को नीचे जाने दीजिए यहां कॉंग्रेसी भाई इधर जो खड़ें उनसे भी पूछू इस संविधान नहीं हुए राम का बाचा नसी आराम उदंडी लोगों का नारा जाई शीरी राम है सद्दालू लोगों के लिए राम बागेवार पकंडी लोगों के लिए बोट का सामान है आप आप इतने सारे लोगों को बहुकूप बना रहे हैं यह सिर्फ बीजेपी का प्रचार कर रहे हैं राम का नाम लेना बीजेपी का प्रचार है राम इस देश की आस्ता का केंडर नहीं है इचार साल बार बेटे थे लाममंदर को कोई ताला नहीं कुल वहाया घालके प्राण है इसके बाद जरूर मैं यह समझना चाहूंगा कि राम का नाम लिया जाना क्या भारत की संस्कृति के सेकुलर संस्कृति के ताने बाने को छिन बिन्द करना है यह एक बड़ी एहम बात है लेकिन इससे पहले कि मैं अब इसके इस चर्चा के आखरी पड़ाओ में जाओं एक बात में समझ लूँ कि क्या राम का नाम पॉलिटिकल पार्टी भारती जनता पार्टी इसलिए लेती है ताकि जो एहम मुद्दे हैं उनको कवर अप किया जा सक दिए और सुनिये और जाता सुनिये विकास की बात जिकास की बात सुनिये अंबराज के मुद्दे सुनिये जारा 370-330-330-3CAA विशोचाले लाम के नाम का व्यापार मत करो पार लगेगा अगर विकास योजना ऐसे कित्रे अने गौने इसके पास ने दिया क्या है इनने साथ साल के राज में अगर एज भी कोई ऐसे निशानी बता दे लक्ष्मी शर्मा जी एक बात एक बात आपकी बातों से एक साथ विकास पूरी दुनियों को दिखाया एक साथ 552 रेल वे इट्टो सुनों का जुन उत्वार करने कि अरे हाथ मत पकड़ा करिए सुषील जी आप से निवेदन कुछ कर रहा हूं सुनिये बात तो सुनिये लक्ष्मी शर्मा जी एक बात ये बताईए यह इधर से जो बातें कहीं जा रही है वो यह कहा जा रहा है कि हम नीतियां बनाते हुए यह नहीं देखते कि जाती धर्म क्या है लेकिन राम हमारी आस्था के केंडर थैन राम हमारे जी ठुछ दैन आपसे लिए रही हैं नहीं किरो किन हमनें पॉछ लिए कि भान के रहा हैं पहुछने वाली और य साह लेकर उससे पहले यहां का जो भाव हमने देख सी इलेक्शन के दौरान कोई रेकॉर्ड बनता देख रहे हैं आप गौरफ पिल्कुल सर और एक ही गीद मेरे दुबा पे आ रहा है कुछ करिये कुछ करिये नस नस मेरी कौले अब कुछ करिये